हेलो एवरीवन, आज के इस वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं दो न्यू गवर्नमेंट जॉब अपडेट्स के बारे में। दो न्यू नोटिफिकेशन आउट हो चुकी हैं, 10th 12th graduation pass. अगर आपने डिप्लोमा किया है, न्यू पोस्ट्स आउट किए गए हैं, एलिजिबिलिटी क्या रहने वाली है, क्वालिफिकेशन क्या रहने वाली है, एज क्या रहने वाली है, सब कुछ हम डिटेल में देखेंगे। वीडियो आपके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है, वीडियो को एंड तक देखना। अगर आप चैनल पर पहली बार आ चुके हो, चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना, साथ में बेल आइकन को ऑल नोटिफिकेशन पर रखना ताकि आपको इसी तरह के लेटेस्ट अपडेट सबसे पहले मिले। तो दोस्तों शुरू करते हैं आज के इस वीडियो को। सबसे पहले हम एक नोटिफिकेशन देखेंगे, उसके बाद आपको दिखाऊंगा दूसरी नोटिफिकेशन। वीडियो को स्किप नहीं करना, वीडियो को एंड तक देखना। पहली जो नोटिफिकेशन है यहाँ पर आप देख सकते हो, Sher Kashmir institute of medical science Soura, इनकी तरफ से यहाँ पर न्यू रिक्रूटमेंट नोटिफिकेशन निकाली गई है। जितने भी स्टूडेंट्स कश्मीर और लद्दाख डिवीजन के हैं उनके लिए ये नोटिफिकेशन है। यहाँ पर आप देख सकते हो आप कैसे अपना फॉर्म सबमिट कर सकते हो। आपको ऑफलाइन अपना फॉर्म सबमिट करना है, आपको इनका ऑफिस जाना है। यहाँ पर आप देख सकते हो application as per the attached format with requested certificates, documents and mandatory experience shall reach the office of under designed by hand before. आपका लास्ट डेट रहने वाला है सेवन्थ ऑफ अप्रैल 2023। लेकिन जो कैंडिडेट्स यूटी ऑफ लद्दाख के हैं उनको कैसे अपना फॉर्म सबमिट करना है, उनको अपना फॉर्म एप्लीकेशन फॉर्म यहां पर आप देख सकते हो इस ईमेल पर सेंड करना है। यहां पर आप चेक कर सकते हो इनकी जो ऑफिशियल वेबसाइट है वो है W W dot SKIMS dot A C dot in. जितने भी स्टूडेंट शॉर्ट लिस्ट में आएंगे उनको इंटरव्यू के लिए बुलाया जाएगा। आप अपना एप्लीकेशन फॉर्म इनकी ऑफिशियल वेबसाइट से भी डाउनलोड कर सकते हो। बात करेंगे कौन कौन से पोस्ट्स हैं, क्वालिफिकेशन क्या रहने वाली है इस नोटिफिकेशन के लिए। यहाँ पर आप देख सकते हो क्वालिटी सुपरवाइजर टोटल पोस्ट्स 5, जिसके लिए अलग अलग क्वालिफिकेशन रहने वाली है। मिनिमम ये क्वालिफिकेशन हैं। पोस्ट ग्रेजुएशन अगर आपके पास है लाइफ साइंस या अगर आपके पास इक्विवेलेंट है इस क्वालिफिकेशन के तो आप इसके लिए एलिजिबल हो, और साथ में 2 इयर्स आपको एक्सपीरियंस होनी चाहिए इस रेलेवेंट फील्ड में। यहाँ पर आप देख सकते हो नेक्स्ट पोस्ट फील्ड इन्वेस्टिगेटर, जिसके लिए 11 पोस्ट्स हैं। अगर आपने ग्रेजुएशन की है लाइफ साइंस में या अगर आपके पास इक्विवेलेंट है किसी भी रिकॉग्नाइज्ड यूनिवर्सिटी से तो आप इसके लिए अप्लाई कर सकते हो। इसी तरह नेक्स्ट पोस्ट है फील्ड टेक्नीशियन, जिसके लिए 11 पोस्ट्स हैं, जिसके लिए आपकी क्वालिफिकेशन रहने वाली है बीएससी एमएलटी और equivalent from any recognised institute और यूनिवर्सिटी। इसी तरह साथ में 1 year health care related experience भी होनी चाहिए। अगर ये नहीं है तो आप यहां पर देख सकते हो और DMLT और equivalent from any recognised government institute university and 2 year health care related experience. ये इसकी क्वालिफिकेशन है, ये पोस्ट्स हैं। इसका जो एप्लीकेशन फॉर्म है वो इनकी ऑफिशियल वेबसाइट पर आपको मिलने वाला है। यहाँ पर आप देख सकते हो जितने भी स्टूडेंट्स कश्मीर डिवीजन के हैं और लद्दाख डिवीजन के हैं वो इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं। ये थी एक नोटिफिकेशन बहुत सारे कैंडिडेट्स के लिए। इसी तरह बाकी पोस्ट्स हैं 10th pass, 12th pass, diploma अगर आपके पास है उनके लिए वो भी हम यहाँ पर देखेंगे। यह है दूसरी official notification central university of Jammu, इनकी तरफ से रिक्रूटमेंट नोटिफिकेशन निकाली गई है। कौन कौन से पोस्ट्स हैं, कौन कौन से पोस्ट्स हैं, कितने पोस्ट्स हैं, एज क्या रहने वाली है, क्वालिफिकेशन क्या रहने वाली है, वो सब कुछ हम यहाँ पर डिटेल में देखेंगे। इसलिए वीडियो को एंड तक देखना और इस वीडियो को अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर करना और वीडियो को लाइक जरूर करना। पहला जो पोस्ट है वो है सेक्शन ऑफिसर। इसके लिए आपकी मिनिमम एज 18 और मैक्सिमम 40 इयर्स रहने वाली हैं। Essential qualification and experience a bachelor's degree in any discipline. अगर आपने बीएससी किया है किसी भी रिकॉग्नाइज्ड यूनिवर्सिटी या इंस्टीट्यूट से तो आप इसके लिए अप्लाई कर सकते हो। साथ में 3 years experience as assistant in the level 6 और 8 years as UDC in level 4। Experience भी आप देख सकते हो, साथ में यहाँ पर आप चेक कर सकते हो क्या कुछ क्वालिफिकेशन है। नेक्स्ट पोस्ट है प्राइवेट सेक्रेटरी। इसके लिए minimum age 18 maximum 40 years, bachelor's degree अगर आपके पास है तो आप अप्लाई कर सकते हो और साथ में एटलीस्ट 3 इयर्स एक्सपीरियंस होनी चाहिए और आपको स्टीनोग्राफर स्पीड 120 वर्ड्स पर मिनट होने चाहिए इंग्लिश में और साथ में यहाँ पर आप देख सकते हो टाइपिंग स्पीड 35 वर्ड्स पर मिनट होने चाहिए और साथ में नॉलेज ऑफ कंप्यूटर एप्लीकेशन। इसी तरह नेक्स्ट पोस्ट है पर्सनल असिस्टेंट, जिसके लिए आप सेम देख सकते हो एज रहने वाली है और इसके लिए आपकी क्वालिफिकेशन सेम रहने वाली है जिस तरह आपने पहले पोस्ट के लिए देखा। इसी तरह नेक्स्ट पोस्ट है असिस्टेंट, जिसकी एज मिनिमम 18 इयर्स और मैक्सिमम 35 इयर्स। यहाँ पर आप देख सकते हो क्या क्वालिफिकेशन रहने वाली है, बैचलर्स डिग्री रहने वाली है और 4 इयर्स एक्सपीरियंस होनी चाहिए आपको as UDC और इक्विवेलेंट टू लेवल 4। यहाँ पर आप चेक कर सकते हो सब कुछ डिटेल में इस नोटिफिकेशन में। इसी तरह जेई पोस्ट्स निकल कर आ चुके हैं। यहाँ पर आप देख सकते हो जेई सिविल बैचलर्स डिग्री होनी चाहिए इंजीनियरिंग में, या आप देख सकते हो साथ में आर भी दिया गया है, डिप्लोमा होना चाहिए आपको engineering in the relevant field में, मतलब कि जेई सिविल में आपको डिप्लोमा होना चाहिए या आपको बीएससी होना चाहिए। इसी तरह नेक्स्ट पोस्ट है स्टेटिस्टिकल असिस्टेंट, जिसके लिए आपको बैचलर्स डिग्री होनी चाहिए स्टेटिस्टिक्स में, मतलब कि अगर आपने ग्रेजुएशन की है स्टेटिस्टिक्स में, अगर आपका एक सब्जेक्ट स्टेटिस्टिक्स था तो आप इसके लिए अप्लाई कर सकते हो। साथ में यहाँ पर देख सकते हो आर भी दिए गए हैं। इसी तरह आप यहाँ पर देख सकते हो next post upper division clerk, lower division clerk, जिनके लिए एज क्राइटेरिया सेम रहने वाला है लेकिन क्वालिफिकेशन डिफरेंट, बैचलर्स डिग्री होनी चाहिए रिकॉग्नाइज्ड इंस्टीट्यूट या यूनिवर्सिटी से अपर डिवीजन क्लर्क के लिए और साथ में 2 इयर्स एक्सपीरियंस होनी चाहिए इस रेलेवेंट फील्ड में। और यहाँ पर आप देख सकते हो टाइपिंग स्पीड भी होनी चाहिए। इसी तरह यहाँ पर लोअर डिवीजन क्लर्क के लिए बैचलर्स डिग्री होनी चाहिए और आपकी टाइपिंग स्पीड होनी चाहिए 35 वर्ड्स पर मिनट। नेक्स्ट पोस्ट्स हैं, यहाँ पर आप देख सकते हो ड्राइवर के पोस्ट्स, जिसके लिए 10th पास आपकी क्वालिफिकेशन रहने वाली है। मिनिमम आपकी 10th रहने वाली है, मैक्सिमम आप 12th पास हो, ग्रेजुएशन पास हो, फिर भी आप अप्लाई कर सकते हो। लेकिन यहाँ पर आप देख सकते हो आपको वैलिड कमर्शियल ड्राइविंग लाइसेंस होनी चाहिए, आपको नॉलेज ऑफ मोटर मैकेनिज्म होनी चाहिए, आपको एक्सपीरियंस होनी चाहिए driving motor vehicles at least 5 years in any organisation. इसका जो आपको मेथड ऑफ रिक्रूटमेंट रहने वाला है, इसका आपको डायरेक्ट रिक्रूटमेंट रहने वाला है, सिर्फ आपका ड्राइविंग टेस्ट लिया जाएगा। नेक्स्ट पोस्ट है लाइब्रेरी अटेंडेंट, जिसके लिए आपकी मिनिमम एज 18 और मैक्सिमम 35 इयर्स, जिसके लिए आपकी क्वालिफिकेशन 10+2 और इक्विवेलेंट होनी चाहिए। साथ में आपको सर्टिफिकेट कोर्स होनी चाहिए लाइब्रेरी साइंस में।
और साथ में वन ईयर एक्सपीरियंस भी होनी चाहिए और साथ में basic knowledge of computer applications. अब बात करेंगे किस कैटेगरी में कितने पोस्ट्स हैं, पे लेवल क्या रहने वाली हैं और यहाँ पर आप देख सकते हो कौन कौन से पोस्ट्स हैं वो हमने ऑलरेडी देखा। यहाँ पर आप चेक कर सकते हो सेक्शन ऑफिसर के लिए यहाँ पर एक पोस्ट है, ओबीसी के लिए वो पोस्ट है। इसी तरह प्राइवेट सेक्रेटरी के लिए भी एक पोस्ट है, पीडब्ल्यूबीडी के लिए भी वो यहाँ पर आप देख सकते हो। इसी तरह नेक्स्ट पोस्ट है पर्सनल असिस्टेंट, उसके लिए यहाँ पर तीन पोस्ट्स हैं टोटल। ओपन मेरिट आरबीआई के लिए दो पोस्ट्स, ओबीसी के लिए वन पोस्ट। इसी तरह असिस्टेंट के जो पोस्ट्स हैं वो टोटल वन है। इसी तरह स्टेटिस्टिकल असिस्टेंट वन पोस्ट। बाकी यहाँ पर आप देख सकते हो लोअर डिवीजन क्लर्क के लिए एट पोस्ट, ड्राइवर के लिए टू पोस्ट्स, लाइब्रेरी अटेंडेंट के लिए वन पोस्ट। ये है टोटल पोस्ट्स अलग अलग कैटेगरी वाइज अलग अलग डिपार्टमेंट में। साथ में आप यहाँ पर एग्जाम पैटर्न देख सकते हो कि दो टेस्ट हो गए, पहला रिटन टेस्ट, उसके बाद स्किल टेस्ट। आप सब कुछ यहाँ पर देख सकते हो, सिलेबस भी आप यहाँ पर चेक कर सकते हो। जितने भी कैंडिडेट्स जे एंड के के हैं वो इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं। फी की बात करेंगे, general candidates EWS OBC category के लिए थाउजेंड रुपीज फी रहने वाला है और एससी एसटी पीडब्ल्यूबीडी उनके लिए कोई भी फी नहीं रहने वाला है। इसी तरह इन सर्विस कैंडिडेट्स के लिए भी कोई फी नहीं रहने वाला है। अप्लाई कैसे आपको करना है, लास्ट डेट कब है और कब से आपके एप्लीकेशन फॉर्म स्टार्ट होने वाले हैं। यहाँ पर आप देख सकते हो 30 मार्च 2023 से आपके एप्लीकेशन फॉर्म स्टार्ट हो चुके हैं। 29 अप्रैल 2023 को लास्ट डेट रहने वाला है। आपको इनकी ऑफिशियल वेबसाइट पर जाना है। यहाँ पर आप देख सकते हो www.cujammu.ac.in, यहाँ पर जाके आपको अपना फॉर्म ऑनलाइन सबमिट करना है। ये थी न्यू अपडेट बहुत सारे कैंडिडेट्स के लिए। इसी तरह के लेटेस्ट अपडेट्स पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें। मिलते हैं अपने इसी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए गुड लक।